तो दोस्तों आइए बात करते हैं KP women versus DV women के बीच जो मैच खेला जाएगा। मैं वीडियो इतना डिटेल में बताने वाला हूं क्योंकि काफ़ी आपको मजा आ जाएगा, बस कहीं थोड़ा सा भी डाउट आपको नहीं होने वाला इस वीडियो पे, और जीएल पे आप बेहतर रैंक ला सकते हो। आज देखा जाए हम लोगों के लिए ये मैच मुकाबला जो है बेहतर नहीं गया। इनके अलावा पाकिस्तान वनडे कप वो बेहतर ही गया। कल दो मुकाबले हम लोग का जो असम वुमेन्स का था वो तो बेहतर गया ही था, लेकिन आज फर्स्ट मुकाबला बेहतर नहीं गया। लेकिन यह मुकाबला बेहतर जाएगा कब, जब आपको वीडियो आप पूरा देख लोगे तब, क्योंकि वीडियो मैं काफ़ी डिटेल में बताऊंगा आपको, बस एक छोटा सा चेंज करके जीएल पे बेहतर रैंक ला लोगे। तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या है, हमारे टेलीग्राम चैनल में आपको जुड़ना। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, लिंक के जरिए जुड़ोगे, सही सटीक चैनल पे चले जाओगे। अगर यदि आप सर्च भी करना चाहते हो तो सर्च कर सकते हो Domestic Playing11. तो दोस्तों ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर देख सकते हो 35.3 के सब्सक्राइबर के आसपास दिखेंगे, यहीं पर आपको आकर जुड़ जाना है। इनसे अधिक सब्सक्राइबर वाले, कम सब्सक्राइबर वाले हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, वो बिल्कुल फेक चैनल है, ओरिजिनल चैनल आपके स्क्रीन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर डीवी वोमेन का स्कोर कार्ड देखेंगे, बस एक स्कोर कार्ड देखेंगे और पूरा डिटेल हम लोग पता कर लेंगे। देखो यहाँ पर एम नाहरा की बात के इन्हें जीएल पे ट्राई करना बेहतर रहेगा। अब इनके बाद देखो एस सिन्हा को हम लोग पिक करेंगे, एम दास को पिक करेंगे, ए बोरी को पिक करेंगे, उर्मिला चटर्जी को पिक करेंगे, इनके अलावा पी सुल्ताना को पिक करेंगे और पी बरुआ को पिक करेंगे। यानी कि कुल मिलाकर देखा जाए एम नाहरा को छोड़कर यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, छः प्लेयर यहाँ पर पिक करेंगे और छः का बॉलिंग भी करेगा, यानी कि छः प्लेयर जो है बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग करेगा और शुरुआती से छः प्लेयर पिक कर रहे हैं, यानी कि डीवी वोमेन पे थोड़ा सा भी डाउट नहीं रहना चाहिए। अब डाउट रहेगा, कहाँ डाउट रहेगा, एम नाहरा जो ओपन आ रहे हैं इनको तो हम लोग पिक नहीं कर रहे हैं, अगर यदि बेहतर खेलेगी तो यहाँ पर थोड़ा सा डाउट रहेगा। इनके अलावा एक गेंदबाज यहाँ पर देखो एम बेगम, अगर यदि ये गेंदबाजी करती है तो यहाँ पर डाउट रहेगा, यानी विकेट कीपर पे डाउट और एक गेंदबाज पे। लेकिन इनके अलावा छः गेंदबाज और छः बेहतर बल्लेबाज भी हम लोग पिक कर लिए हैं, तो इनके अलावा कुछ अलग होता है तो थोड़ा सा मुश्किल आ सकता है, नहीं तो डीवी वोमेन पे कहीं मुश्किल नजर नहीं आ रहा। अब बात करें कैप्टन वॉइस की, तो देखो किन्हीं से भी पूछोगे, अगर यदि आप शो कर भी उठता है कोई, उनसे भी पूछोगे कि कैप्टन क्या होना चाहिए तो वो यही बोलेगा एम दास, यानी एम दास सारे लोग का कैप्टन होने वाला और हम लोगों का भी कैप्टन होना चाहिए, तो कैप्टन के लिए टेंशन नहीं है। अब बात आती है वॉइस के लिए। वॉइस के लिए देखो ए बोरी चार ओवर करता है और काफ़ी बढ़िया ये प्लेयर है। इनके अलावा विरोधी टीम में के काइका नाम की है, वो काफ़ी बेहतर है, तो उन्हें वॉइस दे सकते हो या फिर ए बोरी को दे सकते हो। तो गेंदबाजी जिसकी टीम करेगी उनके प्लेयर को वॉइस दे देंगे। और एम दास तो हम लोग का कैप्टन कंफर्म रहेगा और बाकी लोगों का भी होने वाला है, क्योंकि प्लेयर ही काफ़ी ज़बरदस्त है।
तो दोस्तों इनका गेंदबाजी भी आपको दिखा देते, देखते हैं। M Das, U Chatterjee, S Sinha, A Bori, M Begum, इनके अलावा पी बरुआ और पी सुल्ताना। यानी कि कुल मिलाकर आपको कहाँ दिक्कत है, एम बेगम अगर यदि ज़्यादा ओवर की गेंदबाजी करती है, फर्स्ट गेंदबाजी करती है, ज़्यादा बेहतर तो नहीं है। अगर यदि ये विकेट लेती है तो थोड़ा सा दिक्कतें आएगी। और मैंने कहाँ बताया एम नारा जो स्टंपिंग और रन आउट करेगी तो वहाँ पर दिक्कतें आ सकती है। बल्लेबाजी कुछ खास नहीं कर पाती है तो बल्लेबाजी ज़्यादा दिक्कतें नहीं आना चाहिए। तो दो डीबी के वन पे बस दो खतरा है, वो भी छोटा स्मॉल खतरा है, दिक्कतें नहीं आएगी। तो इन दोनों से निपट लेंगे, बाकी जो प्लेयर होगा सारे प्लेयर हम लोग पिक कर लेंगे और कैप्टन वाइस भी सेफ जा सकते हैं, कैप्टन तो सेफ ही है। अब वाइस के ऊपर बात करेंगे और विरोधी टीम के ऊपर हम लोग बात करेंगे, उनका भी सिर्फ एक स्कोर कार्ड देखेंगे और बाकी डिटेल पता करेंगे। बाकी का स्कोर कार्ड देखना हो तो आपको पता है, फैन कोड पे पूरे मिल जाएंगे, लेकिन पूरा देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। लगातार इस सीरीज को हम लोग कवर कर रहे हैं तो कौन सा प्लेयर क्या है, किस प्रकार वो प्रदर्शन कर सकता है, तो हम लोगों को पता है। तो चलिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा कॉम्बिनेशन, वहाँ पर मैं इतना डिटेल में बताऊंगा कि आप इतना समझ लोगे कि आप खुद अपना नहीं, आप दूसरों को भी आप बता सकते हो कि इन प्लेयर को आप पिक करो, इनके जगह इनको लो। तो इतना मैं डिटेल में बता दूंगा। तो दोस्तों अब यहाँ पर बात आती है केपी वोमेन का। देखो जे देवी विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको मिल जाएंगे, बेस्ट ऑप्शन है, इनको पिक कर लेंगे हम लोग। इनके अलावा ए डुट्टा की बात किया, गेंदबाजी भी करेगी, बल्लेबाजी ये भी दो हो गया। के साई किया की बात किया, ये चार ओवर की गेंदबाजी करेगी, बल्लेबाजी हो गया। यानी कि तीन प्लेयर हम लोगों ने पिक किया, एक तो विकेट कीपर परफेक्ट पिक हो गया, इनके अलावा दो प्लेयर के साथ साथ दो गेंदबाज भी पिक हो गया। इनके अलावा तीस, तीसरा सॉरी यहाँ पर चौथा है जी पंडो को अगर यदि हम लोग पिक करेंगे तो ये भी चार ओवर की गेंदबाजी करेगी, साथ में ये भी बल्लेबाजी करेगी। यानी कि चार प्लेयर पिक किया जिसमें से तीन गेंदबाज भी हमारा हो गया। इनके अलावा पांचवा प्लेयर पी साइकिया को हम लोग पिक करेंगे, जो एक प्लेयर बल्लेबाजी भी करेगी साथ में गेंदबाजी भी करेगी। यानी कि पांच प्लेयर जो हम लोग यहाँ पर पिक किए हैं, जिसमें से एक विकेट कीपर और चार बल्लेबाज के साथ साथ गेंदबाज हो गया। इनके अलावा के भक्ता को भी जो हम लोग पिक करेंगे ये भी एक बल्लेबाज हो गया और साथ में गेंदबाज हो गया। यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो दोनों टीमों में हम लोग सारे के सारे गेंदबाज लगभग पिक कर रहे हैं और शुरुआत से लेकर सारे बल्लेबाज भी पिक कर रहे हैं। तो क्या ऐसे में ग्रैंड लीग विन हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, बस थोड़ा सा आपको मेहनत करना है एक दो प्लेयर पे, और कैप्टन तो सेफ होना ही चाहिए, वो बेहतर कैप्टन है। बस वीसी पे आपको थोड़ा सा नज़र डालना चाहिए, थोड़ा सा रिस्क लो, जो रिस्क लेता है वो सफल भी रहता है। हाँ, रिस्क लेने पे कभी-कभी क्या होता है कि बड़ा लॉस भी हो जाता है, लेकिन कई बार आपको इतना बड़ा रकम दे भी देगा कि आपको कई बार लॉस हो भी जाए तो फर्क नहीं पड़ेगा। तो रिस्क लो, रिस्क लेकर खेलो, मजा आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग गेंदबाजी भी दे सकते हो, जी पंडो, पी साई किया, के साई किया, के भक्ता, एन बोरा की बात की जाए, इन पे थोड़ा सा देखो डाउट है। जैसे कि उधर एम बेगुम को हम लोगों ने ड्रॉप किया, उसी प्रकार के एम बो, एन बोहरा है, ये भी फास्ट गेंदबाजी करती है। तो ये दोनों अगर यदि कुछ खास करती है तो दिक्कतें आ सकती है। एन बोहरा का सिलेक्शन थोड़ा सा अधिक है क्योंकि फर्स्ट मुकाबले में इन्होंने चार विकेटें लिया था, इस वजह से इनका सिलेक्शन थोड़ा सा अधिक है। लेकिन आप शुरुआत के दो तीन मैच देखोगे तो काफ़ी इनका बुरा हाल रहा।
तो इस वजह से ज़्यादा दिक्कतें नहीं आनी चाहिए। ये डुट्टा को तो हम लोग पिक ही कर लिए। अब चलिए हम लोग देखते हैं क्या कॉम्बिनेशन बन रहा है। बाकी के स्कोर कार्ड देखने का जरूरत हमें नहीं लगता है कि देखना चाहिए, लेकिन आप लोग फिर भी देख लेना, वो अलग की बात है। तो दोस्तों ज़बरदस्त तरीका से कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है, फ्री में डिस्काउंट की बात हो या फिर फ्री में आप लोगों को Dream11 टी शर्ट दिलाने की बात हो, सारा का मैं एक डिटेल में वीडियो दे देता हूं, जिससे आपको काफ़ी फायदा मिलता है। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहां पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूं, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक टीम जो ऑलरेडी बना के रखा हूँ, यहाँ पर क्या टीम बना के रखा हूँ, सॉरी यहाँ पर बना के तो नहीं रखा। अब देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में जे देवी को यहाँ पर पिक करूंगा, इनके अलावा ए डुट्टा को, पी सुल्ताना को, इनके अलावा यहाँ पर पी बरुआ को यहाँ पर पिक करूंगा। अब यहाँ पर देखो एम दास को पिक करना है, जी पंडो को पिक करना है, ए बोरी को यहाँ पर पिक करना है, अभी फिलहाल के लिए छोड़ देते हैं। इनके अलावा यहाँ पर देखो के भक्ता को यहाँ पर पिक करेंगे, के साइकिया को पिक करेंगे। अब यहाँ पर देखो कितने दो यहाँ पर प्लेयर पिक करना है। अब ये दो प्लेयर ही आपको मैच को विन या लॉस करवा सकता है। अब यहाँ पर देखो एम नाहरा को यहाँ पर तो हम लोग ड्रॉप करें, जीएल के लिए काफ़ी बढ़िया चॉइस है, स्टंप और रन आउट काफ़ी अधिक पॉइंट दे दे तो काफ़ी बढ़िया ये साबित हो सकता है, क्योंकि इनकी टीम मजबूत है। तो एम नाहरा को यहाँ पर थोड़ा सा इनसे डर है। अब यहाँ पर देखो बल्लेबाजी सेक्शन में किन से डर है, हमें नहीं लगता किन्हीं से डर है। इनके अलावा किन्हीं अन्य को भी पिक करेगा कोई तो वो काफ़ी रिस्की चॉइस होगा, क्योंकि पी बरुआ, पी सुल्ताना, ए डुट्टा तीनों के तीनों प्लेयर जो है गेंदबाजी भी करती है, तो यहाँ पर कोई डाउट नहीं है। अब देखो एम दास, जी पंडा, ए बोरी, ये तीनों को तो सारे लोग पिक करेंगे और हम लोगों को भी पिक करना चाहिए, यहाँ पर भी कोई डाउट नहीं है। अब देखो यहाँ पर क्या है कि ये भक्ता के साई का दोनों एक बेहतरीन ऑलराउंडर है, तो इन दोनों को भी पिक करेंगे। तो यानी कि इतना प्लेयर तो आपको पिक करना ही है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब बात आती है कि दूसरा प्लेयर जो हम लोग दो प्लेयर पिक करेंगे वो कौन सा होना चाहिए। अब देखो यहाँ पर पहला और बेहतर चॉइस देखा जाए तो एस सिन्हा। देखो ये बार बार ये फ्लॉप जा रही है, लेकिन फिर भी इन पे हम लोगों को भरोसा जाता है कि भैया ये ओपन आती है, साथ में तीन से चार ओवर गेंदबाजी करती है, हालांकि पॉइंट ना भी दे फिर भी इस पे भरोसा जाता है कि चलो इस बार नहीं तो इस बार दे देगी। तो इस वजह से एस सिन्हा का जो है यहाँ पर थोड़ा सा चांस बनता है कि इन्हें पिक करना चाहिए। तो क्या इनको पिक हम लोग कर लेते हैं यहाँ पर एस सिन्हा को। यहाँ पर बीस परसेंट सिलेक्शन है, सिलेक्शन बेसिस पे बिल्कुल नहीं जाना है। लेकिन हाँ, इनका लास्ट का कुछ मैच देखोगे तो पूरी तरह से बढ़िया प्रदर्शन नहीं रहा, ना ही गेंदबाजी से ना ही बल्लेबाजी से, लेकिन फर्स्ट मुकाबला में इन्होंने बेहतर साबित किया। लेकिन ऐसे प्लेयर जो गेंदबाजी करती है साथ में ओपन आती है तो कभी भी बेहतर कर सकते हैं। तो फिर से हम लोग इस सिन्हा के ऊपर भरोसा जताते हैं। अगर यदि ये बेहतर नहीं करेगी तो लॉस हो सकता है। इनके जगह अगर यदि लोग दूसरे को लेंगे और वो बेहतर कर जाए इनसे बेहतर, तो वो तो विन करेगा, ये तो श्योर है। लेकिन ये बेस्ट प्लेयर इन्हें पिक तो हम लोग कर लेंगे। अब बात आती है लास्ट प्लेयर क्या पिक होना चाहिए, गेंदबाजी सेक्शन पे ही पिक करना होगा। अब देखो यहाँ पर आर साइकिया एक फास्ट गेंदबाज है, साथ में बल्लेबाजी भी अच्छा खासा कर लेती है।
लेकिन यहाँ पर बात की जाए उर्मिला चटर्जी की, तो ये एक बेहतरीन स्पिनर है। ये बल्लेबाजी जो है पी साइकिया से बेहतर बल्लेबाजी ये करती है, थोड़ा हार्ड हिटिंग करती है। तो आपको किनके ऊपर जाना चाहिए यार, डीवी की टीम जो है थोड़ी सी स्ट्रोंग है, तो स्ट्रोंग है तो इनके बल्लेबाजी आने के चांस थोड़े से कम है और आर साइकिया की बल्लेबाजी आने के चांस ज़्यादा है। अब गेंदबाजी देखी जाए तो आर साइकिया की गेंदबाजी अच्छी है, लेकिन सामने स्ट्रोंग टीम थोड़ी सी है तो इनको विकेटें नहीं भी मिल सकती, लेकिन उर्मिला को विकेटें मिल सकती है। तो ये जो लास्ट प्लेयर है वो आपको खुद चॉइस करना चाहिए, आर साइकिया को पिक करना है या फिर आपको उर्मिला चटर्जी को पिक करना है। लेकिन मैं तो उर्मिला चटर्जी को ही पिक करने के लिए बोलूँगा। अब यहाँ पर देखो किन से डर है। अब यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर ऐसा टीम बना, कैप्टन वाइस अभी दिमाग में नहीं लाना। अगर यदि आपको लगता है कि भैया आर साइकिया भी बेहतर करेगी और उर्मिला चटर्जी भी बेहतर करेगी, तो इस सिन्हा के ऊपर रिस्क ले लो, सारे लोग ले रहे हैं तो आप भी ले लो, लेकिन रिस्क नहीं लेना चाहिए। तो ऐसा भी आप कर सकते हो, ऐसा टीम हो सकता है, लेकिन इस सिन्हा को पिक करना चाहिए। किनके जगह, आर साइकिया को जगह पिक कर लो या फिर उर्मिला चटर्जी की जगह पिक कर लो। फिलहाल के लिए मैं आर साइकिया की जगह यहाँ पर पिक करता हूँ किनको, एस सिन्हा को। ये टीम हमारा बन जाता है। अब ये टीम अगर यदि बनता है तो डर कहाँ है, एक मैं बार बार बोल रहा हूँ, एम नाहरा अगर यदि बेहतर करती है तो थोड़ा सा डर है, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा। अब यहाँ पर थोड़ा सा कहाँ और दिक्कत है, यहाँ पर एम बेगुम छब्बीस परसेंट सिलेक्शन है, अगर यदि इनसे ज़्यादा गेंदबाजी कराई जाती है तो यहाँ पर दिक्कतें आ सकती है। तो दो ऑप्शन है, एम बेगुम और एम नाहरा, जो कि थोड़ा थोड़ा सा जो है दिक्कतें आ सकती है। और इनके अलावा बड़ा दिक्कतें जो आएगी यहाँ पर आर साइकिया, उर्मिला चटर्जी और इनके अलावा एस सिन्हा, इन तीनों में से दो जो पिक करेंगे, किन्हीं एक को जो ड्रॉप करेंगे वो सबसे ज़्यादा दिक्कतें आ सकती है, ये बात आपको ध्यान रखना है। वो दो जो मैं बताया एम नाहरा और आर बेगुम, तो वो दोनों ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएगी, लेकिन इन तीनों में से दो जो पिक करूंगा और एक जो ड्रॉप करूंगा वो ज़्यादा दिक्कतें आएगी, ये बात आपको ध्यान रखना। अब चलिए ये बात तो है, कैप्टन वाइस की बात करें, देखो कैप्टन तो नो टेंशन, एम दास को बना दिए, अब कोई डाउट नहीं। अब देखो वाइस किन के ऊपर जाना चाहिए, ये बोरी काफ़ी बेहतर है, इनके टीम काफ़ी स्ट्रोंग है, और के साइकिया भी काफ़ी बेहतर है। तो के साइकिया को आप वॉइस दोगे या फिर आप ये बोरी को वॉइस दोगे, तो ये थोड़ा सा हमारा भी कंफ्यूजन है। तो ये आप खुद से डिसीजन ले लेना किनको करना है। देखो दो डिसीजन आप आसानी से ले लो, एक तो यू चटर्जी को पिक करना है या फिर आर साइकिया को, एक डिसीजन हो गया। दूसरा ए बोरी को वॉइस देना है या फिर के साइकिया को, ये आप खुद से कर लो, क्लेश भी नहीं होगा, बेहतर रैंक आएगा और कहीं डाउट नहीं है। लेकिन अगर यदि ऐसे मैच पे जीएल ट्राई करते हो, हो सकता है एक मैच में क्या करो, यू चटर्जी को ट्राई करो, दूसरे टीम पे आप आर साइकिया को ट्राई करो, तीसरे टीम पे आप क्या करो, ये सिन्हा को ड्रॉप करके यू चटर्जी आर साइकिया दोनों को पिक कर लो। आप वॉइस किसी में ए बोरी को दे दो, किसी में जी पंडो को दे दो, के साइकिया को दे दो, इस प्रकार करके आप जीएल पे बेहतर रैंक ला सकते हो। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको डिटेल में मैं समझाने का प्रयास किया और काफ़ी बेहतर तरीका से, और मैं यह भी आशा करता हूं कि इस बार इस वीडियो के तहत हमारे Domestic Playing11 फैमिली के कोई ना कोई जीएल पे बेहतर रैंक लाएगा और आप लोग भी लाने का प्रयास जरूर करना। जो हमने मेहनत करके वीडियो बनाया उनका आप लोग जरूर इज्जत रखना है और बेहतर रैंक लाओगे मुझे काफ़ी खुशी मिलेगा। मैं भी जीएल ट्राई करूंगा, आपको भी जीएल ट्राई करना है। एसएल किस प्रकार खेलना है वो भी मैंने बता दिया। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। सीधा मिलता हूं इस मैच के कोई अपडेट आए तो, फाइनल team ना भी दूं तो आपको टेंशन नहीं होना चाहिए।